प्यारे बच्चों जैसे हमने पिछले लेक्शेर्ज में सॉफ्ट्वेर शुरू किया था और सॉफ्ट्वेर में हमने ये पढ़ा सिस्टम सॉफ्ट्वेर क्या होता है एप्लिकेशन सॉफ्ट्वेर क्या होता है और यूटिलिटीज क्या होता है उसी में हमने सिस्टम सॉफ्ट्वेर में इपरेटिंग सीस्टम और उसके टाइप पढ़ दिये लैंगवेज ट्रांसलेटर अभी नहीं पढ़ा जब हम languages पढ़ेंगे computer की सारी languages C language क्या होती है C++ क्या होती है जितनी languages हैं वो सारी पढ़ेंगे उसके बाद हम पढ़ेंगे language translator क्या होता है और हमने application software पढ़ा application software में हमने Microsoft Word पढ़ दिया उसकी shortcut keys पढ़ दी बहुत बच्चे बो रहते सर कीज याद करनी बहुत मुश्किल है उनके लिए भी बेहतरीन तरीका हम लाएंगे आज तक banking में जितने भी सवाल आए हैं कम से कम 2000 MCQ की लिष्ट बनाएए हमने वो पढ़ाएंगे तो उससे और आपको clear हो जाएगा तो Microsoft Word हमने पूरा पढ़ दिया है अगर आपने वो लेक्चर नहीं देखा तो पहले Microsoft Word का लेक्चर देखिए अब हम पढ़ेंगे MS Excel फिर पढ़ेंगे MS PowerPoint तो चलिए शुरू करते हैं Microsoft Excel की बात सबसे पहले देखिए हर चीज सीखने का एक सीक्वेंस होता है ऐसे इनी बीच में से टॉपिक अठाया और पढ़ने शुरू होगे अगर आपका पहला लेक्चर है तो पहले कंप्यूटर के शुरू वाला लेक्चर देखिए पहला दूसरा तीसरा फिर यहां पहुँचिए हमारी प्लेलिस्ट में हमने वो सब कुछ सीक्वेंस में कर दिया है और अगर आपने मैथ वाले पेड कोर्स में अभी तक रिजिस्टर नहीं किया है प्यारे बच्चो ये मेरा दावा है कि इसके बाद आपको मैथ सीखना नहीं पड़ेगा इतनी बरपूर मेहनत की जा चुकी है उस मैथ के कॉर्स में मैं आपका आखरी मैथ का टीचर हूँगा ऐसा हमने विदिक मैथ और ऐसा ही हमने अरिथमेटिक डिजाइन किया है तो उसके लिए जल्दी रिजिस्टर कीजिएगा बहुत जल्दी आई होप कल या परसू से उसकी कलास शुरू होगी तो चले हम सीक्वेंस से चीज़ें पढ़ते हैं अगर आपको याद है तो मैने आपको बताया था माइक्रो साफ्ट वर्ड जो होता है ये कैसा साफ्ट वे है ये लदाख के टीचर के पेपर में आ चुका है बहुत बार बेंकिंग में भी आया है वी चाफ दी फालॉइंग इस वर्ड प्रासिसिंग साफ्ट वेर तो जब माइक्रो साफ्ट वर्ड एक वर्ड प्रासिसिंग साफ्ट वेर है यानि कि उसमें हम लिखते हैं, ये मतलब होता है word processing का, यानि कि words के साथ खेलते हैं, लफजू का खेल है, किताब बनाते हैं हम उसमें, तो Microsoft Excel क्या होता है, तो Excel के बारे में सुनिए, ऐसे vertical lines होती है, और इनके बीच ये जो जगा होती, इसको बोलते column, ये column first है, column, ये सारे इस इनको बोलते हैं, ये जो लाइने में horizontal बना रहा हो, इनको बोलते हैं, रोज, तो vertical column और horizontal ये रोज के, इस area को बोलते है, Microsoft Excel, तो paper में आता है, Excel कैसा software है, this is spread sheet software, देखो, ये vertical column और रोज को, ये जो है, ये वाला area, इसको spread sheet बोलते हैं, तो पहला सवाल यानि कि हम डबू में चीज़ें लिखते हैं ऐसे डबे बनते हैं वर्टी कलोर होरिजॉंडल लाइन्स के बीच उनको बोलते हैं इसको ऐसे एरी को बोलते हैं सप्रेड शीट तो एक्सल के ऐसा साफ्ट विर है अब आगे नोट बनेएगा मेरे साथ पहल एक्सल लिखो एक्सल के बाद पहला पॉइंट लिखिए यूज कहां होता है अगर आपको समझ नहीं आया तो चलिए अपनी देसी लेंगवेज में चलते हैं देसी एक्सम्पल लेते हैं याद करो वो लमहा जब छोटी कलासू में आपको फीस कार्ड दिया जाता था और फीस कार्ड के यहां लिखा होता था जैनवेरी, फैबर्वेरी, मार्ड ऐसे महीने और यहां डबे डबे बने होते थे वो जैनवेरी की फी दे दी मार्च की फी दे दी डिसम्बर की फी दे दी या नहीं दी यारारा, उल्टी साइड क्या लिखा होता था अंग्रेजी में कुछ लिखे होते हैं जैसे अडवाइजर्स सुबा पांच बज़े उठना है पॉलिश करना है शूज को डेली और यूनिफार्म दो के आनी है कटिंग करवानी है याद है ना आपको छोटी किलासों का फीस कार्ड चलो आप तो बड़े बच्चे अडवान्स हो गए है शाइद नहीं पता हो बड़ जो पुराने दोर का जैसे मैं हूँ पुराने दोर का तो मुझे पता है चली आगे तलते तो एक्सल स्प्रेडशीट सॉफ्टवेर है इन इन कामों के लिए यूज होता है अब माइक्रो सॉफ्ट वर्ड में मैंने बता था MS Word के अलावा नोट पैड है वर्ड आर्ट है डिर सारे सॉफ्टवेर है जो के वर्ड प्रासेसिंग है तो क्या एक्सल के अलावा कोई सॉफ्टवेर है ऐसा सवाल आ सकता है कि एक्सल को छोड़के इन में से कौन सा स्प्रेड शीट सॉफ्टवेर है तो स्प्रेड शीट सॉफ्टवेर कौन कौन से है एक तो एक्सल उसके लावा लोटस वन टू थ्री और क्वेट्रो प्रो और एक्सल ये भी स्प्रेड शीट सॉफ्टवेर है आगे चलते है Microsoft Excel में क्या होता है Single File is called Workbook देखिए हमने MS Word में कोई फाइल बनाई और MS Excel में बनाई MS Word में जो हम फाइल बनाते है उसका नाम होता है Book One क्या नाम होता है? Book One और यहां पे जो फाइल होती है Single File उसको Workbook बोलते है क्या बोलते है? Workbook अब एक Workbook के अंदर डेर सारी Worksheets होती है यह से Worksheets में आपको बताता हूँ देखिए यह ऐसे लाइने है Verticals और यह लाइने है Horizontal इस पूरे को बोलते हैं Worksheet और यह जो Software है उसको बोलते है Excel बोलते है तो चले आगे देखिए Grid of Cell अच्छा सेल क्या होता है दो पहले मैं एक पर सुझा लेता हूँ यहाँ पर Horizontal Rose Horizontal बतलब ऐसे लाइने लंबी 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 लटाई ही लाइने इनको horizontal बोलते है Vertical क्या होती है ऐसे खड़ी लाइने इनको vertical columns बोलते है इनके बीच यह देखिये यह डबा इसको सेल बोलते है इस डबे को क्या बोलते है सेल पेपर में आता intersection of rows and column is known as cell rows और column के intersection को क्या बोलते है सेल बोलते है चलें आगे घ्यान की बाते करते है प्यारे बच्चो अब इतना घ्यान बरसेगा इतना ग्यान बरसेगा थोड़े दिनों के बाद के साइंस सबजेट की धजियों उड़ाने वाले हम कम्प्यूटर के MC क्यू करेंगे ऐसे मज़ा आ जाएगा आपको सवाद आ जाएगा आप बोलोगे वाह मास्टर जी क्या मज़ा आ गया है इस बार अकाउंट एसिस्टेंट तो दूर हमारी मनजल अब और आगे जा रही है अकाउंट एसिस्टेंट में हम रुकने वाले नहीं हैं चलते आगे अगला सफर शुरू करते हैं देखिए ये मने आपको सब बता दिया इंटरसेक्शन आफ रोज एंड कालम इस काल्ड उस ग्रिडव होता है जो उसको क्या बोलते हैं और उसकी नम्बरिंग होती है अब सुनिए अच्छा है MS Excel यूज किसलिए होता है मन्थली बजट बनता है स्टेट का, कंट्रीज का, यूटीज का कोई छोटी अर्गनाइज़ेशन है उसका, अकाउंटिंग पर्पस के लिए अभी आप अकाउंट में जॉब लगने वाली है आपकी तो आप दफ्तर में जाएंगे आपके सामने चाया रही होगी और बोलेंगे मैडम जी या मास्टर जी चलिए ये डेटा एकाउंट लेजर में अड़ कीजिए तो आप बोलोगे वाह मास्टर ने बताया था एकसल में डेटा अड़ करते हैं फिर जब महीने की 31 तारीक होगी रात के 12 बज़े आपको मेसेज आएगा तर्टी ताउजन रुपीस अब जब एकाउंट क्रेडिट होगा तो पहला सवाल आपके मन में क्या आएगा एस्पाइर अड़ा के मास्टर के खाते में डालते हैं पैसी चलो वहाँ पैसे का डालोगे हमसे लोगे चलिए और इसमें बैलेंस शीट बनती है बिजनस के लिए यहां तको गया इसको पॉइंटस में लिखिएगा जो बाते में ने बोली है जरा भी कहीं डाउट है तो नीचे कमेंड कीजिएगा एस्पाइर अड़ा का नंबर हमने दिया है तो अड़ा के दफ्तर में कॉल कीजिएगा उसी वक्त फकल्टी से बात होके आपकी हल्प की जाई आगे चलते है याद करो वो लमहा सुनेहरी लमहा कौन सा वो वाला नहीं जब लॉगड़न खुलता था तो बागे बहु जाते थे वो नहीं मैं कुछ और बात कर रहा हूँ जब हम MS Word पढ़ा था हमने तो मैंने आपको बताया था MS Word को स्टार्ट करने के दो तरीके हैं अगर याद आ रहा है ठीक नहीं आ रहा दिमाग पे जोर डालिए और जोर डालिए और जोर डालिए अगर फिर भी नहीं याद आ रहा तो इस लेक्चर को छोड़ दीजिए पहले वाला लेक्चर पढ़िए फिर आ गया यह तो स्टार्ट करने के दो तरीके हैं एक स्टार्ट पे जाओ और प्रोग्राम पे जाओ MS Office पे कलिक करो और खुल जा सीम सीम हमारा MS Excel यह डिटेल्ड वे है खोलने का शाटकट विंडो विंडो की की होती है मैंने आपको जब कीबोर्ड पढ़ाया था तब पढ़ाया था ऐसे विंडो की की होती है विंडो की और आर का बटन अगठा दबाना है तो हमारे सामने एक ऐसा डबबा आ जाएगा उस डबबे को बोलते रन डाइलाग बक्स वहां लिखिए एकसल.exe तो बस फोरण खुल जा सिम सिम आपके सामने एकसल की शीट आ जाएगी अगर आपने पुराना लेक्टर अच्छे से पढ़ा है अभी वीडियो को रोकिए और नीचे कमेंट में लिखिए .exe का क्या मतलब होता है .exe मैंने पहले लक्चर में बताया है अगर आपको याद है तो नीचे कमेंट लिखिए पहरे बच्चो मैं आपको अभी बता सकता हूँ .exe का क्या मतलब होता है मगर अगर मैं आपको बताऊंगा तो आपके दिमाग की recall करने की पावर खत्म हो जाएगी ये फर्क होता है एक true teacher में और सिर्फ रटी रटाई चीजों को सुनाने वाले बंदे में ये और teacher में फर्क होता है teacher बच्चों के अंदर creativity डालता है learning का शोक डालता है बलके आम इनसान बच्चों को अपने पीछे लगाता है हम चाहते हैं कि आप खुद learning करना सीख जाओ चलो आगे चलते हैं घ्यान की बाते करते हैं क्या क्या हमें पढ़ना है तो हमने MS Word में पढ़ा था जो 2003 से पहली फाइल होती है उसका extension क्या होता है अगर extension आपको याद नहीं तो मैं फिर से revise करा देता हूँ देखो चलो इसको हम layman language में आपको बताता हूँ extension होता गया है देखो मैं यहाँ पर नमबर लिख रहा हूँ 7-0-6-8 आप मुझे बताओ यह कौन सी सीम का नमबर है हाँ बताओ वह वेरी गुड आप सब के जहन में आ गया है अरे मास्टर जी यह तो जियो का नमबर है है के नहीं अगर आपको याद हो माजी के पास्ट के वो दिन 88,0,30 याद है रहा ऐसे नमबर तो बताओं यह कौन सी सीम का नमबर है हाँ आपके जहन में आरा मास्टर जी है तो ESL का नमबर है अगर मैं यहां लिख रहा हूँ 94193 कौन सा नंबर है आपके जहन में आ रहा है मास्टर यह तो BSNL का नंबर है अब मुझे बताईए आपको कैसे पता चला यह BSNL का नंबर है जियो का नंबर है एटल का नंबर है यह एरसल का नंबर है स्टार्टिंग वाले कोड देखके पता चल जाता है ना इसी तरीके से कम्प्यूटर को कैसे पता चलेगा यह MS Word की फाइल है Excel की फाइल है PDF है PPT है इमेज है आखिर यह बला क्या है इसी चीज़ को बोलते है फाइल एक्स्टेंशन क्या बोलते है फाइल एक्स्टेंशन देखिए अगर लिखा हो .PDF इसका मतलब यह PDF फाइल है इसकी फुल फाइल मैंने बताऊंगा अभी हमने ग्रूप में एक PDF भी डाला था जिसमें यह सब कुछ लिखा हुआ था तो इसका मतलब आपको पता चल जाता यह PDF फाइल है मैंने लिखा .DOC तो आपको पता चल गया यह document फाइल है डियो सी एकस लिखाओ डियो सी है यह डियो गी नहीं है यह डियो सी एकस है इसका मतलब यह word 2007 की फाइल है उसी तरीके से अगर लिखाओ कहें पे .XLS तो इसका मतलब होता है यह Excel की फाइल है मगर 2003 का जो वरजन है उसकी फाइल है और अगर लिखा हो कहीं पे .xlsx इसका मतलब होता है ये भी Excel की फाइल है मगर ये 2007 और उससे अबो जो वर्जन है उसकी है ये वर्जन्स क्या होते हैं ये मैंने आपको बताया है पहले लेक्चर में अगर मैं आपने आफिस वाला लेक्चर अच्छे से पढ़ा है तो फॉर्ण नीचे कमेंड कीजिए वट ड़स एक्स स्टेंड्स फार ठीक है इन एक्स एल एस एक्स वट ड़स दिस एक्स इंडिकेट्स एक्स का क्या मतलब होता है फॉर्ण नीचे बताईए और मैक्रो मैंने आपको बताया था मैक्रो क्या होता है एक पर फिर से रिवाइज करवा देता हूँ कोई ऐसा डबा जो हमने बना दिया जिसमें कोई रिकार्ड डाल दिया हमें बाद में भी इसकी जरूरत पड़ेगी तो उसको बार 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 बनाने की जरूरत नहीं होती इसको हम सेव कर देते हैं एक आप्शन आता है मैक्रो और फिर बाद में जहां जरूरत होता है तो उसको पेस्ट कर देते हैं सिंपल बार बार बनाने की जरूरत नहीं होती है टाइम सेव होता है इसे इतनी बाते पर चलिए आपको अब चलते हैं और आगे ग्यान की बातें करते हैं एकसल के कंपोनेंट क्या होते हैं इससे आगे जो है यह ज़रा मुश्किल है चीजें याद करने की आपको जरूरत पड़ेगी देखिए यह है एकसल की शीट MS Word में भी इसी तरह हमने आपको बताया था एकसल में भी बता रहे हैं देखो इस पूरे एरिये को बोलते हैं यह वर्कशीट है देखो यह लिखा ना वर्कशीट मैंने भी आपको बताया था उपर यह जहां पर डबे डबे ऐसे बने हैं इसको बोलते हैं वर्कशीट क्या बोलते हैं वर्कशीट आफिस 2007 से पहले तीन वर्कशीट हुआ करती थी और आफिस 2019 के बाद एक वर्कशीट है अड़वांस है ये ज़्यादा सेल्स होते है इसमें अब देखिए ये जो यहां पे एरिया है ना ये जहां पे मैं लाइन लगा रहा हूँ इसको बोलते हैं फाइल नेम यहां पे फाइल का नेम होता है क्या फाइल बना रहे हैं हम यहां पे क्विक एकसेस टूल बार होता है ओपन क्लोज कॉपी वो सब इसको बोलते है टाइटल बार ये बार ये दूसरा वाला नहीं है जो कनाल डोड़ पर है बी ए आर वाला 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 नहीं है ये दूसरा है टाइटल बार है ठीक है अब आपकी बावनाओं को मैं जगाना नहीं चाता हूँ वो वाला बार नहीं है जो अभी खुल गया है चलो कोई बात नहीं है ये दूसरा टाइटल बार है टाइटल के उपर लिखते हैं चलिए बहुत अच्छे बच्छे आगे रिबन इस एरिये को बोलते हैं रिबन रिबन में ये ये चीजें होती है अभी हम पढ़ेंगे ये क्या क्या होता है अच्छा यहां पे होता है एक फार्मूला बार ये जेके एसलबी में बहुत बार पूछा गया है कि एकसल में जब भी कोई फार्मूला बनता है तो शुरू में क्या लिखा जाता है जैसे हमें किसी को एड़ करना है तो सम लिखते हैं यहां लिखते हैं A और B ऐसा होता है एक्सल का फर्मूला शुरू किसे होता हमेशा एक्वल टू साइन से चलें आप ग्यान की बाते करते अभी जो बाते हमने यहां बे मैंने आपको दिखाया है अब इसके बारे में हम पढ़ेंगे क्या क्या होता है कंपोनिंट देखिए यह कंपोनिंट बनाने की जरूरत नहीं है एस्पाइर अड़ा ने बेहतरीन कंप्यूटर की किताब डिजाइन की है जो हम आपको बहुत जल्द देने वाले हैं पूरी की पूरी PDF किताब देंगे प्रिंट निकालके उससे पढ़िएगा मगर पहले खुद के नोट्स बनाने बहुत जरूरी होते हैं आपको कैसे किसी दूसरे के नोट्स समझ आएगा इसलिए मैं चाहता हूँ पहले खुद के नोट्स बनाओ फिर हम आपको किताब देंगे एक बार मैं आपको फिर से बता दूँ अगर किताबें खरीदने से बंदे की डिगरी बंदा बंदे की जॉब लग जाए तो आज कनाल रोड में जितनी भी किताब हूँ वाले हैं सारे के सारे I.S. अफिसर होते ये जम्मू में जितनी भी किताबें हैं पकाडंगा में जितनी भी किताब हूँ वाले हैं सारे I.S. अफिसर होते किताबें खरीदने से कुछ नहीं होता उनको समझाने वाला गुरू गाइड होना चाहिए जो बताए नोट्स कैसे बनाने हैं खुद के नोट्स तो देखे आफिस बटन सबसे पहले उपर होता है मैं आपको बता देता हूँ एक पर आफिस बटन होता कहां पे है ये जहां पे लिखा है यहां पे फाइल होता है देखो ये बलैक कलर का जो दिख रहा है आपको यह फाइल भी बोलते हैं इसको और इसको आफिस बटन भी बोलते हैं आते हैं यहाँ पर देखो फाइल भी बोलते हैं ऑफिस बटन भी बोलते हैं एक्जैम में आता है कि आफिस बटन के अंदर या फाइल के अंदर क्या आप्शन होते हैं पहले नंबर पे उता है न्यू या के नई फाइल बनानी है या होता है open कोई परानी open करनी है या होता है save save का मतलब होता उसमें changes करके save as का मतलब होता उसको rename करके save करना दूसरी location पे या print या share ये वाले option होते हैं office button के अंदर अब मैं आपको बताऊंगा notes आपको कैसे बनाने है उपर heading लिखनी है component of excel नीचे point number one और one point पे लिखना है office button या file और फिर नीचे लिखना है A क्या होता है उसके अंदर उसके अंदर होता है new B दूसरे नमर पे क्या होता है open और vertical नीचे C क्या होता है save ऐसे vertical अगर आपको याद हो तो छोटी कलासों में अगर आपके डीचे एफिशेंट हुए होंगे तो उन्होंने आपको जब essay याद करना सिखाया था तो point two में essay याद point number one point number two point number three ऐसे vertical चीजें ज़्यादा जल्दी याद रहती है इसलिए मैं आपको बोलता हूँ vertically notes बनाई ठीक है सबसे पहले इसमें save undo undo का मतलब होता है जो भी कर दिया उसको हटाना है MS office के shortcut में ने प्राया आपको redo दबारा उसको करो और डेर सरे बाकी option होते है customize का मतलब होता है आपने हिसाब से change कर सकते हो title bar में क्या होता है excel की file का नाम होता है मैं आपको बता देता हूँ title bar कहा है ये देखिए ये इसको बोलते हैं title bar ये यहां पे आगे excel की file का name होता है क्या हमने नाम रखा है abc.xls ऐसे करके title bar के बाद देखिए आगे है ribbon ribbon में क्या क्या होता है अच्छा अब इसको अपने note में कैसे लिखना है देखो paper mail का which चाओ जी following is not a part of ribbon सबसे पहले लिखो ribbon और ribbon के नीचे ऐसे लिखो पहले नंबर पे ribbon के अंदर होता है home ribbon के अंदर होता है ये देखो insert page layout formula data review या view ये सारे किसके अंदर आते हैं ribbon के अंदर आते हैं ठीक है बार बार इसको एक दो बार revise कीजिए कि आपको याद हो जाएगा अब home के अंदर क्या आता है देखो home button के अंदर आता है हमें जो लिख रहे हैं उसका size कामिया जादा कर सकते हैं color चेंज कर सकते हैं format चेंज कर सकते हैं format का मतलब कैसा हम जो लिख रहे हैं उसका format कैसा होगा कौन सी ABC अपर लवर वो सब कुछ auto sum जम्मू जो आटो चलता वो बाल आटो नहीं यानि कि sum add करना है नंबरों को find किस जीज़ को ढूटना है select merge and center sort and filter अब मैं बता रहा हूँ merge and center का क्या मतलब होता है एक line, दो line, तीन line, चार line, पांच line ये एक तेर सरी line लिखी है इन सब डबूं को merge करना है और center में एक heading डालनी है उसको बोलते है merge and center sort का क्या मतलब होता है sort का मतलब होता है यानि के चीज़ों को अलग अलग group में डालना filter का भी ऐसा ही मतलब होता है तो ये सब किसके अंडर आते है ये आते है home menu के अंदर ठीक है अच्छा अभी के लिए हम इतना रखेंगे अगले episode में मैं आपको ribbon फिर से पढ़ाऊंगा और इसके आगे वाला episode चलेगा याद है ना आपको कहानी गर-गर की और क्या होता था सास भी कभी बहू है और क्या होता था गोपी बहू होती थी उसी तरीके से कल सब से पहले recap चलेगी और recap के बाद आगे जानियेगा Aspiradda के साथ Thank you and God bless you dear But time never stopped for anyone But it doesn't mean that we should go out and prepare for all the competitive exam We can utilize this time by doing self-study and taking help of Aspiradda YouTube channel To start with you need to prepare a proper schedule for all the subject and without going out you should complete all the syllabus by yourself And when the critical situation will end here you are Hurray! You are ready for all the competitive exam Utilize this time until it go Aspiradda Institute Best Institute in Jammu for all the competitive exams We care for you Stay home